जैसरी केदार हरहर महादेब दोस्तों इस समय केदारनात यात्रियों के लिए बहुत ही बुरी खबर आ रही है दरसल कल 10 अगस्ट साम साढ़े पांच बजे गुप्त कासी गवरिकुंड हाइवे फाटा के अंतरगत उपर पहाड़ी से चटानवा मलवा गिरने के कारण सडक मार्ग याता याथेतू पूरी तरह से बाधित हो गया है और यहाँ पर करीब 60 मीटर हिस्षा पूरी तरह से छतिगरस्थ हो गया है जिस बज़ा से केदारनाथ यात्रा पूरी तरह से फिलाल रोक दिया गया है क्योंकि सडक मार्ग बाधित होने के कारण गवरिकुंड सोन परियाग से गुप्त कासी का संपर्क कट गया है इसलिए जो भी यात्री केदारनाथ यात्रा के लिए आ रहे थे उन्हें फिलाल रास्ते में ही सुरच्छीत जगह पर रोकने का सलह दिया जा रहा है और उत्राखंड पुलीस सभी सरधालूओं को रास्ते में ही रोक रहे हैं बहे सोन परियाग गवरिकुंड में जो भी यात्री पहले से थे उन्हें भी रोका जा रहा है क्योंकि इस समय रास्ते पूरी तरह से बंद हो गया है और इहां के मलवे में एक बाहन दवे होने की भी सुचना है और फिलाल मलवे को आज पूरे दिन तक हटा पाना काफी मुश्किल है इसलिए दोस्तों आज जो भी यात्री के दारनाथ यात्रा के लिए निकल रहे थे बे चाहे तो अपनी यात्रा कैंसिल कर सकते हैं इन दिनों पहाडी छेत्रों में लगतार भुस्खलन देखने केले मिल रहा है और इससे अभी ठीक एक दो दिन पहले ही केदारनात यात्रा मार्ग देवी धार में 40 मीटर सड़क मार्ग अबरुद हो गया था जिसे खोलने में करीब 40 घंटे का समय लगा था और 40 घंटे तक केदारनात यात्रा पुरी तरह से बाधित रही थी सारे यात्री 40 घंटे तक इधर उधर रुके हुए रहे थे और दोस्तो ठीक आज उसके एक दो दिन बाधी हाटा के पास अब 60 मीटर सड़क मार्ग के उपर पहाड़ी से मलवा आ गया है और फिलहाल इस बहुत ही समय लगने वाला है इसलिए यहां पर दोनों तरफ लंबी लंबी गाड़ियों की कतार भी लगे हुई है इसलिए दोस्तों आप सभी अगली सुचना आने तक जहां है बहीं पर सुरच्षित रुके और दोस्तों जो लोग सोन पर याग गवरी कुंड में है वे भ यात्रा मार्ग कर और और यात्रा मार्ग को खोलने की तयारे बी चल रही है और दोस्तों आप सभी हमें इंस्टा पर फौलो कर लेगी मैं आपको सबसे पहले इंस्टा पर अब्डेट